नमस्कार साथियों, AmritKripa Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। आप कैसे हैं? पढ़ाई आपकी चल रही है, कैसी चल रही है? यदि धीमी चल रही है तो इसको तेज़ करो। आप लगातार क्लासों को देखिए, नोट्स बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए। राजस्थान के भूगोल की ये जो कक्षाएं हैं ये लगातार चल रही हैं, हमने एक भी क्लास बीच में मिस नहीं की है। ऐसा नहीं है बीच बीच में हमने क्लास छोड़ दी, लगातार क्लासें चल रही हैं आपकी। बाकी तो आप जाने अब क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। हम अपनी तरफ से मेहनत कर रहे हैं, आप भी अपनी तरफ से मेहनत करें। राजस्थान के भूगोल के अंदर तीसरा टॉपिक चल रहा है, कल ये टॉपिक भी खत्म हो जाएगा। और यहाँ हम राजस्थान का अपवाह तंत्र पढ़ रहे हैं, राजस्थान की नदियां पढ़ रहे हैं। इन राजस्थान की नदियों को हमने दो भागों में बांटा था। आज हम जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर लूणी नदी तंत्र पढ़ेंगे हम। मैं आपको थोड़ा सा पहले वापस पीछे वाली बातें बता देता हूं कि हमने राजस्थान की नदियों को दो भागों में बांटा था। राजस्थान की नदियां, सॉरी तीन भागों में बांटा था। उसमें जो पहला भाग है वो आपका बंगाल की खाड़ी की नदियां हैं, बंगाल की खाड़ी की नदियां, ये हमने पूरा कर लिया है ये टॉपिक। बंगाल की खाड़ी की नदियां हमने सारी पढ़ ली हैं। उसके बाद है अरब सागर की नदियां, अरब सागर की नदियां, अरब सागर की नदियां हम पढ़ रहे थे। कल जो क्लास थी अपनी वो अरब सागर की नदियों की ही थी। अरब सागर की नदियों के अंदर कौन कौन सी नदियां हैं, उसमें हमने जो पढ़ ली वो कौन सी है, माही नदी तंत्र है। उसके बाद साबरमती नदी तंत्र पढ़ा हमने। उसके बाद में हमने एक पश्चिमी बनास को पढ़ा। आज हम लूणी नदी तंत्र को पढ़ेंगे, लूणी नदी तंत्र को पढ़ेंगे। ये अरब सागर की नदियों के अंदर जो नदी तंत्र है, ये तीन अपन ने कल वाली क्लास में पढ़े थे। आज हमें लूणी नदी तंत्र पढ़ना है। आज की हेडिंग डालिए आप, लूणी नदी तंत्र।
लूणी नदी तंत्र। और लूणी नदी तंत्र लिखा है, इसका मतलब यहां मुख्य नदी कौन सी है? लूणी नदी है। तो यहां पर अपन लूणी नदी पढ़ेंगे और लूणी नदी की कुछ सहायक नदियां पढ़ेंगे अपन। एक तो लूणी नदी हमें पढ़नी है और लूणी नदी की सहायक नदियां हमें पढ़नी है। सबसे पहले हम लूणी नदी की बात करते हैं। लूणी नदी का जो उद्गम होता है, लूणी नदी का उद्गम होता है जिस स्थान से, उस स्थान का नाम है नाग पर्वत। नाग पर्वत। और ये किस जिले के अंदर है? ये अजमेर जिले के अंदर है। ये याद आ रहा है नाग पर्वत। पीछे हमने अरावली की जो चोटियां पड़ी थी उसमें मध्य अरावली की चोटियां पड़ी थी, उसमें नाग पर्वत को पढ़ा था। उसकी ऊंचाई बार बार पूछी गई है। यहां से ये नदी नाग पर्वत से निकलती है और नाग पर्वत से आगे जब बहती है तो स्टार्टिंग में इसका जो नाम है वो सागरमती है। शुरू में इसका नाम क्या है? सागरमती। यानी इसका जो उद्गम स्थल होता है वहां पर इसका नाम रहता है सागरमती। तो आपको पूछ ले कि लूणी नदी को उद्गम स्थल पर किस नाम से जाना जाता है, तो वो है सागरमती। इसके बाद ये नदी आगे इधर पास से एक और छोटी नदी निकल के आती है और उसका नाम है सरस्वती। उसका नाम क्या है? सरस्वती। ये दोनों नदियां जिस स्थान पे मिलती है उस स्थान का नाम है गोविंदगढ़। उस स्थान का नाम क्या है? गोविंदगढ़। यह भी आपका अजमेर के अंदर ही है, अजमेर में। और गोविंदगढ़ में जब ये दोनों नदियां मिलती हैं तब इसका नाम क्या हो जाता है? तब इसका नाम हो जाता है लूणी नदी। तब इसका नाम क्या हो जाता है? लूणी नदी। उसके बाद ये लूणी नदी आगे राजस्थान के आठ जिलों में, आज की स्थिति में आठ जिले हैं और यदि पुराने जिलों के अकॉर्डिंग देखें तो छह जिले हैं। इन आठ जिलों में प्रवाहित होती हुई और लास्ट में यहां कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। यह आपका कच्छ का रण है। और जो कच्छ का रण है वो किसका हिस्सा है? वो आपका अरब सागर का हिस्सा है, अरब सागर का हिस्सा है। बात समझ में आ गई? वापस मैं रिपीट कर रहा हूं कि लूणी नदी को उद्गम स्थल पर सागरमती नदी के नाम से जाना जाता है। इधर से सरस्वती नदी आती है पुष्कर की पहाड़ियों से निकलकर गोविंदगढ़, यहां दोनों ये नदियां मिलती हैं तब इसका नाम हो जाता है लूणी नदी। यहां पे इसका नाम क्या है? लूणी नदी।
लूणी नदी। और ये लूणी नदी राजस्थान के टोटल आज की स्थिति में ये आठ जिलों में प्रवाहित होती है। इससे पहले आपको मैं बताता हूं लूणी के, यदि आपको उपनाम पूछ ले, उपनाम पूछ ले तो इसे प्राचीन समय में लवणवती नाम से, लवणवती नदी के नाम से जाना जाता था। इस नदी को ही आधी मीठी, आधी मीठी और आधी खारी, आधी खारी नदी के नाम से जाना जाता है, आधी खारी नदी के नाम से जाना जाता है। क्योंकि बालोतरा तक ये जब नदी बहती है तब तक इसका पानी मीठा है, लेकिन आगे फिर बाद में लवण युक्त नमक युक्त चट्टानें मिल जाती हैं। इधर यहां से हवा के साथ अरब सागर उस साइड का भी नमक इधर आ जाता है, इसलिए ये कुल मिला के नदी है वो खारी हो जाती है। तो बालोतरा के बाद इसका पानी क्या हो जाता है, खारा हो जाता है, इसलिए इसे आधी मीठी आधी खारी नदी के नाम से जाना जाता है। इसका जो प्रवाह क्षेत्र है राजस्थान में, इसका प्रवाह क्षेत्र है राजस्थान में, वो कितने जिलों में है? वो आठ जिलों में है, आठ जिलों में है। ये आठ जिले कौन कौन से हैं? तो पहला तो जहां से ये निकल रही है यानी अजमेर है। अजमेर के बाद ये नदी चली जाती है नागौर के अंदर, नागौर में चली जाती है ये। नागौर से फिर ये चली जाती है ब्यावर के अंदर, ब्यावर के अंदर। उसके बाद में ये नदी चली जाती है पाली के अंदर, पाली के अंदर। फिर चली जाती है ये जोधपुर ग्रामीण में, जोधपुर ग्रामीण में। उसके बाद आगे यह नदी चली जाती है आपकी बालोतरा में। बालोतरा से ये नदी चली गई बाड़मेर में, और बाड़मेर से ये चली गई जालोर, सॉरी सांचौर में। अब सांचौर है ना, जो पहले जालोर का भाग है वहां से बहती थी, अब वो क्षेत्र सांचौर है जहां से लूणी नदी बहती है। ये आठ जिले हैं जहां से ये नदी प्रवाहित होती है। इसका स्क्रीनशॉट ले आप एक बार। इसको मानचित्र में भी अपन देखते हैं। देखो इधर ये मानचित्र है, अपने को अजमेर वाला लेना तो ऊपर वाला तो काम का है नहीं, तो इसको तो एक बार थोड़ा उधर छोड़ देते हैं, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको अपन। ये देखो इधर, ये अजमेर है, है ना, अजमेर है ये, ठीक है। अजमेर से बहने के बाद ये नागौर है आपका, ये ब्यावर है, क्योंकि इधर नागौरी उच्च भूमि है तो ये बाग ऊपर उठा हुआ है, इसलिए नदी वापस दक्षिण की साइड चली जाती है। ये ये ब्यावर हो गया, ब्यावर हो गया, ये आपका पाली हो गया, पाली हो गया, हाँ ना, ये जोधपुर ग्रामीण हो गया, ये बालोतरा हो गया, ये बाड़मेर हो गया, और ये आपका सांचौर हो गया। ऐसे ये नदी बहती है। ये ये जिले हैं, ये इन जिलों के नाम मैं इधर लिख रहा हूं आपके। ये आपका अजमेर हो गया, अजमेर हो गया, ये आपका नागौर हो गया, नागौर, इधर ये ब्यावर हो गया, ये आपका पाली हो गया, जोधपुर ग्रामीण हो गया, है, बालोतरा हो गया, बाड़मेर हो गया, और ये सांचौर हो गया। और लास्ट में ये नदी कहां गिर जाती है? कच्छ के रण में, कच्छ के रण में। और कच्छ का रण किसका हिस्सा है? अरब सागर का, अरब सागर का, ठीक है। जहां से ये निकलती है उस स्थान का नाम क्या है? नाग पर्वत। क्या नाम है? नाग पर्वत, ठीक है। और शुरू में इसको क्या कहते हैं? शुरू में इसको सागरमती नदी के नाम से जाना जाता है। ये मानचित्र में भी आप थोड़ा सा देख लीजिए आप, ठीक है। देखो इसका भी स्क्रीनशॉट लो। फिर देखो ये बातें समझ आ गई दोनों ये। अब उसके बाद देखिए आप, फिर अपन बात करते हैं कि ये जो लूणी नदी है, लूणी नदी की कुल लंबाई यदि आपको पूछ ले, लूणी नदी की कुल लंबाई, तो कुल लंबाई कितनी है? चार सौ पिचानवे किलोमीटर है। कुल लंबाई कितनी है? चार सौ पिचानवे किलोमीटर है। लेकिन यही लंबाई यदि आपको राजस्थान में पूछ ले कि लूणी नदी की राजस्थान में लंबाई कितनी है, पूछ सकता है। बड़ी नदियां हैं, बड़ी नदियों की लंबाई आपको याद रखनी है, मैंने आपको बार बार बता दिया भाई। और इसकी लंबाई है तीन सौ तीस किलोमीटर, तीन सौ तीस किलोमीटर। एक बात तो आपको ये याद रखनी है। उसके बाद में, इसके बाद में और क्या याद रखना है कि इसको, अ, मैंने थोड़ी देर पहले बताया है कि इसको आदि खारी और आधी मीठी नदी के नाम से जाना जाता है, मीठी नदी के नाम से जाना जाता है। और इसे क्यों जाना जाता है आधी मीठी और आधी खारी? क्योंकि ये नदी जब इधर नाग पर्वत से, यहां से ये नदी इधर से निकल के आती है तो इसका पानी बालोतरा तक मीठा है, उसके बाद खारा हो जाता है, उसके बाद इसका पानी खारा हो जाता है। जैसे ये स्थान बालोतरा है, ये ये स्थान बालोतरा है और ये स्थान है आपका जहां से ये नदी निकल रही है नाग पर्वत। और इसके बाद में ये आपका हो गया इधर कच्छ का रण, कच्छ का रण। यहां तक इसका पानी मीठा है, यहां इसका पानी कैसा है? मीठा है। और यहां बालोतरा के बाद इसका पानी क्या हो जाता है? खारा हो जाता है। इसलिए इस नदी का नाम क्या है? आधा, आधी मीठी आधी खारी। कारण आपको मैंने बता दिया कि भाई शुरुआत में तो ये बरसात का पानी है तो मीठा ही पानी होता है बरसात का, लेकिन बाद में आगे जब इधर आगे की तरफ जाओगे तो कच्छ का रण तो एक बहुत बड़ा नमक का क्षेत्र है, है ना। इधर से अरब सागर से जो भी हवाएं आती हैं उनके साथ ये नमक उड़ के आगे आ जाता है, यहाँ पे नमक की चट्टानें भी हैं, इसलिए उसमें जब ये पानी मिलता है ना तो फिर वो क्या हो जाता है, पानी खारा हो जाता है। फिर एक बात आपको याद ये रखनी है, ये प्रश्न पीछे पूछा था कि यदि नाग पर्वत पर भारी बारिश होती है, नाग पर्वत पर यदि भारी वर्षा होती है, वर्षा होती है तो, तो बालोतरा में बाढ़ आएगी, बालोतरा में बाढ़ आती है, बालोतरा में बाढ़ आती है। ये सेकंड ग्रेड में आया था पीछे ये प्रश्न। उन्होंने ये पूछा था कि यदि नाग पर्वत पर भारी बारिश होती है तो बाढ़ कहाँ आएगी, हैं? तो फिर बाद में अपन तो इधर अजमेर के आसपास ही अंदाजा लगाए, उसके बाद ये इंपॉर्टेंट बन गया है। पहले तो उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि बालोतरा के पास आती है ना ये नदी, बालोतरा के पास, तो ये नदी क्या है, पहले तो एक रास्ते से बह रही है एक, ठीक है ना, इसका फिक्स रास्ता है। बालोतरा के पास आते ही इसका जो पार्ट है वो चौड़ा हो जाता है। दूसरी बात, बालोतरा जो शहर है या क्षेत्र है, वो जो क्षेत्र है वो इस नदी के नीचे है वो, और ये नदी थोड़ी ऊपर से बहती है, इसलिए वहां बाढ़ आ जाती है। तो ये भी थोड़ा सा याद रखना, ये पूछे पूछा हुआ प्रश्न भाई, ठीक है, ये थोड़ा याद रखना आपको। ये बात समझ आ गई। एक तो इसको आधी खारी आधी मीठी नदी के नाम से जाने जाते हैं। नाग पर्वत पर भारी बारिश होती है तो बाढ़ कहां पर आएगी? बालोतरा में आएगी। नदी की कुल लंबाई चार सौ पचानवे किलोमीटर है, राजस्थान में लंबाई तीन सौ तीस किलोमीटर है। इसके अलावा इसके ऊपर बांध है, इसके ऊपर दो बांध है। एक बांध है जिसका नाम है जसवंत सागर बांध। क्या नाम है?
जसवंत सागर बांध, है ना। इसी का दूसरा नाम है पिचियाक बांध। क्या नाम है? पिचियाक बांध है। ये आपका जोधपुर ग्रामीण में है। ये ये आपका कहां पर है? जोधपुर ग्रामीण के अंदर। और एक बांध आगे बाड़मेर में है, नाकोड़ा बांध। कौन सा? नाकोड़ा बांध। नाकोड़ा बांध ये कहां पर है? ये आपका बाड़मेर के अंदर है। तो दो इस नदी के ऊपर क्या बने हुए हैं? बांध बने हुए हैं। ये भी थोड़ा सा याद रखना। एक और याद रखना, इस नदी के किनारे एक पशु मेला भरता है। इस नदी के किनारे क्या है? एक पशु मेला भरता है। भाई इसको इधर वाले को मिटा रहा हूं मैं एक बार, है ना। ये नदी तो अपने पीछे बना ही ली है ये। हाँ ये देखो, एक क्या है, एक याद ये रख लेना कि नदी के किनारे, कौन सी नदी के किनारे? लूणी नदी के किनारे। लूणी नदी के किनारे राजस्थान का, राजस्थान का, राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला भरता है। और वो पशु मेला जिस स्थान पे भरता है उस स्थान का नाम है तिलवाड़ा। और ये आज की स्थिति में आता है बालोतरा जिले में ही, बालोतरा जिले में। तो ये भी थोड़ा सा याद रखना है, है ना। और ये पशु मेला, इसका नाम क्या है? मल्लीनाथ पशु मेला। मल्लीनाथ है पशु मेला। ये इस लूणी नदी के किनारे ही है ये, ठीक है ना। ये भी थोड़ा सा आपको याद रखना है। वापिस मैं रिपीट कर रहा हूं इधर कि लूणी नदी की कुल लंबाई चार सौ पचानवे किलोमीटर है। राजस्थान में लंबाई तीन सौ तीस किलोमीटर है। आधी खारी आधी मीठी नदी के नाम से जाना जाता है। नाग पर्वत पर भारी बारिश आएगी तो बालोतरा में बाढ़ आएगी। बांध इसके ऊपर दो है, जसवंत सागर बांध या पिचियाक बांध, और एक है नाकोड़ा बांध। एक इस नदी के किनारे राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला भरता है जिसका नाम है मल्लीनाथ पशु मेला, जो कि तिलवाड़ा में भरता है। आज की स्थिति में ये तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर, सॉरी बालोतरा के अंदर है। ये पहले ये बाड़मेर में आया करता था। इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए आप। फिर देखो, फिर पढ़ते हैं अपन इसकी सहायक नदियां हैं, लूणी नदी की सहायक नदियां। ये थोड़ा सा ढंग से पढ़ना भाई, ये यहां से प्रश्न आता है, लूणी नदी की सहायक नदियां, सहायक नदियां कौन कौन सी हैं, ठीक है। जिसमें सबसे पहले जो हम लूणी नदी की सहायक नदी पढ़ेंगे उसका नाम है जोजड़ी नदी। क्या नाम है? जोजड़ी नदी। तो एक नंबर पे सहायक नदियों में है इसकी पढ़ रहे हैं क्या? जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी, ठीक है, जोजड़ी नदी।
सबसे पहले इसकी सहायक नदी कौन सी है भाई? जोजड़ी नदी। लूणी नदी की सहायक नदियों में सबसे पहले सहायक नदी कौन सी है? जोजड़ी नदी। देखो फिर एक बार वापिस आप पढ़ो, इधर से यहां से नाग पर्वत से निकली सागरमती, है ना, फिर बाद में ये इधर बहती हुई, इधर बहती हुई और लास्ट में राजस्थान के आठ जिलों में बहती हुई ये नदी कहाँ चली गई? ये नदी आपकी कहाँ चली गई? कच्छ के रण में चली गई। इसकी एक सहायक नदी कौन सी है? जोजड़ी नदी। ये जोजड़ी नदी इस किनारे से मिलती है। मैंने आपको दायां किनारा बायां किनारा बताया था पीछे, याद हो तो आपके, है ना, कि नदी जिधर बहती है उधर अपना मुंह कर लो, जो अपना दायां है वो नदी का दायां और अपना बायां है वो नदी का बायां है। तो इसके दाएं किनारे से एक नदी मिलती है, इधर से, इधर से यहां से एक नदी आती है, ठीक है। दाएं किनारे से मिलने वाली एकमात्र नदी यही है भाई, बाकी सब इसके बाएं किनारे से मिलती हैं, ठीक है। ये नदी है इधर, ये तो कौन सी है आपकी? ये तो आपकी लूणी नदी है। ये तो आपकी कौन सी है? लूणी नदी है। और इधर जो ये नदी हमने लिखी है, इस नदी का नाम है जोजड़ी नदी। क्या नाम है? जोजड़ी नदी, ठीक है। ये जोजड़ी नदी है, इसका उद्गम स्थल, इसका यदि अपने को उद्गम स्थल पूछ ले, यानी ये नदी निकलती कहां से है, है ना, तो इसका उद्गम स्थल है पांडलू गांव की पहाड़ियां। पांडलू गांव की पहाड़ियां, पांडलू गांव की पहाड़ियां। और ये जो पहाड़ियां हैं ये पड़ती हैं अपने नागौर के अंदर। कहां पड़ती हैं? नागौर के अंदर। तो नागौर के पांडलू गांव की पहाड़ियों से निकलती है और उस नदी का नाम क्या है? इस नदी का नाम है जोजड़ी नदी। उसके बाद नागौर में और जोधपुर में यह नदी बहती है। और जोधपुर में एक स्थान पड़ता है जिसका नाम है ददिया। जोधपुर में एक स्थान है ददिया, ठीक है ना। तो आप ऐसे लिख सकते हो कि प्रवाह क्षेत्र, प्रवाह क्षेत्र इसका दो जिलों के अंदर है। एक तो हो गया नागौर, एक तो हो गया नागौर और एक हो गया जोधपुर ग्रामीण। जोधपुर ग्रामीण है, जोधपुर ग्रामीण। यहां तक बात क्लियर है भाई? यहां तक कोई दिक्कत है? उसके बाद अपना आगे चलते हैं। उसके बाद देखिए ये नदी दो जिलों में बही और फिर आपको क्या याद रखना है कि ददिया, ये ददिया स्थान कहां पड़ता है? जोधपुर ग्रामीण में। कहां पड़ता है ये? जोधपुर ग्रामीण में पड़ता है, हैं ददिया जोधपुर ग्रामीण में पड़ता है ये। तो ददिया नामक स्थान पर, ददिया नामक स्थान पर यह नदी किस में मिल जाएगी?
किस में मिल जाएगी? लूणी नदी में मिल जाएगी। ददिया नामक स्थान पर लूणी नदी में विलय, लूणी नदी में विलय, है ना। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं लिख रहा हूं, वो कई बार पूछा हुआ है, वो ध्यान रखना, वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो, है ना। ये अच्छी तरीके से याद कर लेना भाई, इसको स्टार लगा लेना आप, जितनी बार आप चाहो उतनी बार स्टार लगाना, कितनी बार स्टार लगा सकते हैं, उतना इंपॉर्टेंट है ये। क्या कि जोजड़ी नदी, यहां से दो टाइप का प्रश्न पूछा जाता है कि जोजड़ी नदी एकमात्र ऐसी सहायक नदी है जो आप इसके दाएं किनारे से मिलती है, यानी ये लिख सकते हो आप कि जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी लूणी नदी की एकमात्र, लूणी नदी की एकमात्र ऐसी सहायक नदी है, एकमात्र ऐसी सहायक नदी है, सहायक नदी है जो, जो लूणी नदी के, लूणी नदी के, लूणी नदी के दाईं ओर से मिलती है, दाईं ओर से मिलती। ये इंपॉर्टेंट है, ये दाईं ओर से शब्द है ना, ये भाई थोड़ा सा ध्यान रखना, ये क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। ये किधर से मिलती है? दाईं ओर से मिलती है ये, ठीक है। और इधर से जब मिलती है ना तो नागौर में, इधर अरावली की पहाड़ियां नहीं, बाकी इसकी सहायक नदियां ना वो अरावली से आएंगी ये, तो ध्यान रखना कि इसका उद्गम है अरावली से नहीं है, है ना, अरावली पर्वतमाला से नहीं, अरावली पर्वतमाला से नहीं, ये समझ जाना, क्यों आगे वाली जो है नदियां वो अरावली पर्वतमाला से आएंगी। तो ये आपकी जोजड़ी नदी है। बात आई समझ में? पांडलू गांव की पहाड़ियां नागौर वहां से निकली। प्रवाह क्षेत्र दो जिलों में है, नागौर और जोधपुर। ददिया जोधपुर ग्रामीण में स्थान है, वहां जाके ये नदी किस में मिल जाएगी? यह नदी आपके इस लूणी नदी में मिल जाएगी। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जोजड़ी नदी लूणी नदी की एकमात्र ऐसी सहायक नदी है जो किधर से मिलती है? इसके दाईं ओर से मिलती है। बाकी सब नदियां किधर से मिलेंगी? इसके बाईं ओर से मिलेंगी। चलो इसका स्क्रीनशॉट लो, ठीक है। फिर देखो आगे, है ना, हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं लूणी नदी की सहायक नदियां। एक बार देखो वापस, हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं लूणी नदी की सहायक नदियां, है ना। चलो ये तो पीछे लिख दिया अपन ने, ठीक है ना, सहायक नदी। देखो मैं सीधा लिख रहा हूं, लूणी नदी की सहायक नदी। एक नंबर हमने क्या लिखा है? जोजड़ी नदी लिखा है। अब देखो दो नंबर पे अपन लिखते हैं, दो नंबर पे इसकी सहायक नदी है, उसका नाम है लीलड़ी। ये बोर्ड थोड़ा सा ऊपर लगा हुआ है भाई, ये जल्दी थोड़ा नीचे लगवाएंगे। लीलड़ी नदी कौन सी? ये क्रम भी पूछते हैं, ये लास्ट में अपन देखेंगे। ये लीलड़ी नदी कौन सी नदी? लीलड़ी नदी। तो आगे हम पढ़ते हैं किसको? इसकी सहायक नदियों में लीलड़ी नदी को। वापिस आपको क्या बनानी है? आपको वही लूणी नदी बनानी है।
है ना, लूणी नदी बनानी है। इधर बनाते हैं अपन थोड़ा सा इधर, क्योंकि ये नदियां सारी अब इधर पड़नी है अपने को। ये आपकी है लूणी नदी, ठीक है, ये लूणी नदी है ये, है। ये नदी कौन सी है भाई? ये लूणी नदी है। ये ये है आपकी लूणी नदी। लूणी नदी में एक तो हमने पढ़ ली, ऊपर से अभी पढ़ी है, और उस नदी का नाम क्या है? उस नदी का नाम है जोजड़ी। ये ऊपर से नदी आई, इसका नाम क्या है? जोजड़ी, ठीक है, इसका नाम क्या है? जोजड़ी नदी, है ना। जोजड़ी में क्या फैक्ट इंपॉर्टेंट है कि एकमात्र ऐसी नदी जो किधर से मिल रही है, इसके दाएं किनारे से मिल रही है। आगे इसकी जो सहायक नदी है ना, वो नदी कौन सी है? लीलड़ी है, लीलड़ी नदी। लीलड़ी नदी अब इसके किनारे से मिलना शुरू होंगी। ये नदी ये यहां से निकली, है ना, और उसके बाद जाके ये नदी किसमें मिल गई? ये ये नदी मिल गई आपकी लूणी नदी के अंदर। इस नदी का नाम क्या है? इसका नाम है लीलड़ी नदी। क्या नाम है? लीलड़ी नदी। सारी नदियां अपन इधर बना लेते हैं और आगे लिखते जाते हैं अपना, ठीक है ना, लीलड़ी नदी। अब लीलड़ी नदी से संबंधित फैक्ट अपन लिखें तो क्या लिखेंगे? देखो इधर दूसरी जो सहायक नदी है वो क्या पढ़ना है अपन? वो अपन पढ़ रहे हैं लीलड़ी नदी, लीलड़ी नदी, है ना। और लीलड़ी नदी का जो उद्गम स्थल है, उद्गम स्थल का मतलब जहां से यह नदी निकल रही है, इसका उद्गम स्थल है जवाजा। उस स्थान का नाम क्या है? जवाजा। और ये ब्यावर के अंदर है। कहाँ है? ब्यावर के अंदर, मतलब ब्यावर से निकल के आती है ये, है ना। और उसके बाद ये नदी आगे जाके, है ना, और एक स्थान पड़ता है निम्बोली। क्या नाम पड़ता है? निम्बोली या निम्बेल। ये पाली के अंदर है, है ना। यहां जाके और इसका विलय किसमें हो जाता है? लूणी नदी में विलय। इसका मतलब इसका जो प्रवाह क्षेत्र है वो दो जिलों में है, एक तो ब्यावर और एक एक आपका कौन सा है? पाली। यानी इसका प्रवाह क्षेत्र कितने जिलों में भाई? इसका प्रवाह क्षेत्र है आपके दो जिलों में। और वो दो जिले कौन से हो गए? एक तो हो गया ब्यावर, एक तो कौन सा हो गया ब्यावर, और एक कौन सा हो गया पाली, ठीक है। इसको लिखो आप, ये हो गई आपकी लीलड़ी नदी, है ना। अपने इधर लिख लेते हैं, वो डायग्राम उधर बनाते हैं अपना। ये दिख तो रहा ना, छोटा तो नहीं हो रहा ना ये लीलड़ी नदी, ठीक है। देखो एक बार लीलड़ी नदी, लीलड़ी नदी कहां से निकली? ये नदी निकली आपकी जवाजा ब्यावर से, और दो जिलों में प्रवाहित हुई है। कितने जिलों में? दो जिलों में। वो दो जिले कौन कौन से हैं? एक जिला है जिसका नाम है ब्यावर और एक पाली। पाली में जाके यह नदी किसमें मिल गई? ये मिल गई आपके लूणी नदी के अंदर। उसके जस्ट नीचे एक नदी पड़ते हैं अपन जिसका नाम है बांडी नदी। क्या नाम है? बांडी नदी, ठीक है। एक बार मैं इधर नाम यहां लिख देता हूं मैं, फिर अपन डायग्राम में लेते हैं एक बार। इधर इसके जस्ट नीचे एक नदी है, उसका नाम है, अच्छा तीन नंबर, बांडी नदी। क्या नाम है? बांडी नदी। ये जो बांडी नदी है ना, बांडी नदी, ये आपके इसका उद्गम स्थल है, इसका उद्गम स्थल है हेमावास।
इसका उद्गम स्थल कहाँ है? हेमावास। और ये जो हेमावास स्थान है ये पाली के अंदर पड़ता है भाई। कहाँ पड़ता है? ये पाली में पड़ता है। देखो इसको चित्र में देखते हैं, अपन डायग्राम में देखते हैं, ठीक है ना। ये नदी इधर से यहां एक नदी है और इसका नाम है बांडी नदी। अब उद्गम स्थल ये नहीं लिखेंगे वरना तो फिर क्या है थोड़ा सा हो जाएगा, ज्यादा ऐसे गिचड़ बिचड़ हो जाएगा, है ना। और इस नदी का नाम क्या है? बांडी नदी। इसका नाम है बांडी नदी। बात क्लियर है? इसको भाई मिटा देते हैं अपन, है ना, उधर लिख लिया अपन ने बांडी नदी। इसका उद्गम स्थल बार बार नहीं लिखेंगे। इसका उद्गम स्थल क्या है? हेमावास। हेमावास के पास में क्या है? हेमावास बांध बना हुआ इसी के नाम से, ठीक है ना। है एक मिनट रुको, एक मिनट रुकना भाई। ठीक, चलो। हाँ, तो बांडी नदी का उद्गम स्थल क्या है? बांडी नदी का उद्गम स्थल है हेमावास। इसके पास ही मैंने क्या बताया आपको, क्या बना हुआ है? इसके पास में बना हुआ है हेमावास बांध, ठीक है। तो एक बात यह लिख सकते हो कि इस नदी के ऊपर कौन सा बांध है? हेमावास। याद रह जाएगा ये, क्योंकि नदी का उद्गम स्थल इसके पास से ही होता है ये। और ये हेमावास बांध भाई पाली में ही होगा, तो हेमावास बांध है इसके ऊपर एक पाली के अंदर। फिर उसके बाद प्रवाह क्षेत्र दो जिलों में है भाई। प्रवाह क्षेत्र कितने जिलों में है? दो जिलों में। एक तो कौन सा? पाली, और एक कौन सा है? एक जोधपुर ग्रामीण है। और जोधपुर ग्रामीण का एक स्थान है लाखर। जोधपुर ग्रामीण का एक स्थान है लाखर, वहां जाके ये नदी किसमें मिल जाएगी? ये नदी मिल जाएगी लाखर। लाखर, इस स्थान का नाम याद रखना। लाखर कहां पड़ेगा? जोधपुर ग्रामीण में। तो लाखर में ये नदी कहां मिल जाएगी? लाखर में लूणी नदी में विलय। इस नदी का विलय किसमें हो जाएगा? लूणी नदी में विलय। अब एक चीज और बताता हूं, इसकी एक सहायक नदी है, बांडी की सहायक नदी, ठीक है ना, और उस नदी का नाम है गुहिया। क्या नाम है? गुहिया। ये इधर ऊपर की तरफ है, ये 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 बनाना है आपको ये, क्योंकि ये पीछे पूछा हुआ है भाई प्रश्न, ये इनका क्रम पूछा था, इसमें गुहिया का भी नाम था। ये जो नदी है उसका नाम है गुहिया नदी। क्या नाम है? गुहिया नदी। ये उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम लूणी नदी की सहायक नदियों का बहुत बार पूछ चुके हैं भाई, तो इसलिए ढंग से इसलिए बना रहे हैं एक डायग्राम में कि ये इधर जोजड़ी रह गई लूणी नदी, फिर लीलड़ी है, लीलड़ी पहले गुहिया है, हालांकि गुहिया मिल किस रही है? बांडी में मिल रही है। तो गुहिया में आप एक बात ये लिख लेना, इतना ही लिख लेना आप, गुहिया में आप ये लिख सकते हो कि ये बांडी नदी की सहायक नदी है। यहां थोड़ा सा आप याद रखना, ये लिखना आप कि गुहिया नदी, कौन सी नदी? गुहिया नदी। गुहिया नदी किसकी सहायक नदी है? तो गुहिया नदी आपकी है बांडी नदी की सहायक नदी, ये याद रख लेना। बांडी नदी पे कौन सा बांध है? हेमावास बांध। बांडी नदी की सहायक नदी, बांडी नदी की सहायक नदी, ठीक है, है ना। चलो इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर बाद में डायग्राम पर चलते हैं अपन। हाँ हो गया, अरे बहुत गर्मी है। फिर ये डायग्राम देखो एक बार, अच्छा इधर आ गए, हाँ ये डायग्राम देखो। अब एक नदी और लिख रहे हैं अपन, अब नए पेज पे वापस एक नदी और लिखेंगे इसके नीचे। देखो लीलड़ी हो गई, गुहिया हो गई, बांडी हो गई, इसके नीचे चलेंगे ना अपन, तो इसके नीचे एक नदी आएगी जिसका नाम है सूकड़ी। क्या नाम है? सूकड़ी। तो सूकड़ी कितने नंबर की हो गई? चार, तीन हो गई ना, एक मिनट एक मिनट, जोजड़ी हो गई है ना, लीलड़ी हो गई, बांडी हो गई, ठीक है। अब चार नंबर बांडी की सहायक नदी गुहिया हो गई। अब फिर एक अपन लेते हैं इसकी एक सहायक नदी और जिसका नाम है सूकड़ी। चार नंबर पे आप लिखो सूकड़ी नदी। नदी का नाम क्या है? सूकड़ी नदी, सूकड़ी नदी, ठीक है। अभी हम सूकड़ी नदी बनाएंगे। सूकड़ी नदी का जो उद्गम स्थल है ना, इसका जो उद्गम स्थल है वो आपका है देसूरी। उस स्थान का नाम क्या है? देसूरी। और ये पहले अपने पीछे पढ़ा है भाई, ये कहां पर है? पाली के अंदर है, है ना। तो अगली जो सहायक नदी है बांडी के नीचे वो कौन सी है? वो आपकी सूकड़ी है वो। अब इसको अपन डायग्राम में बनाएंगे, है ना। ये अपना डायग्राम रहा, देखो इधर। अब बनाते हैं अपन किसको? सूकड़ी को। ये नदी आपकी कौन सी है? सूकड़ी। अब इसको बार बार बस नाम ही लिखेंगे, अपन उद्गम स्थल उधर लिख रहे हैं ना। ये नदी कौन सी है आपकी? सूकड़ी नदी, ठीक है, सूकड़ी नदी। सूकड़ी नदी कहां से निकली भाई? सूकड़ी नदी निकली आपकी देसूरी से। अब इसका प्रवाह क्षेत्र तीन जिलों में है। देसूरी पाली के अंदर है, है ना। पाली के बाद में यह नदी चली जाएगी जोधपुर के अंदर। पहले यह नदी बाड़मेर में प्रवाहित होती थी, लेकिन उस स्थान पे आज क्या है? आज आपके बालोतरा है, ठीक है ना। तो इसका प्रवाह क्षेत्र तीन जिलों में है, है ना, तीन जिलों में है।
प्रवाह क्षेत्र पूछ ले तो प्रवाह क्षेत्र, तो प्रवाह क्षेत्र कितने जिलों में है? तो वो तीन जिलों में है। एक तो जहां से निकल रही है यानी पाली, फिर बाद में जाती है ये जोधपुर ग्रामीण, जोधपुर ग्रामीण, और फिर चल जाती है ये बालोतरा। पहले ये बाड़मेर था, है ना, तो बाड़मेर पढ़ते थे, अब ये स्थान हो गया बालोतरा, ठीक है। उसके बाद में बालोतरा में एक स्थान पड़ता है समदड़ी, ये नाम तो मिलता भी है, सूकड़ी समदड़ी, सूकड़ी समदड़ी, दो तीन बार बोलोगे याद हो जाएगा। ये स्थान कहाँ है? बालोतरा, है ना। तो समदड़ी में लूणी नदी में विलय, समदड़ी में लूणी नदी में विलय, लूणी नदी में विलय। बात आई समझ में? ठीक है। तो ये आपकी सूकड़ी नदी, इस सूकड़ी नदी पे एक बांध बना हुआ है और उसका नाम है बांकली बांध। कौन सा? बांकली बांध। ये इंपॉर्टेंट है भाई, थोड़ी देर पहले पढ़ा वो तो हेमावास बांध था। हेमावास बांध तो कौन सी नदी पे था? वो बांडी पे था। और बांकली बांध है ना, बांकली बांध ये अपने जालोर के अंदर है, ये बांकली बांध, तो ये भी इस नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है ना। तो बांकली बांध कौन सी नदी पर है? सूकड़ी नदी के ऊपर है। क्लियर यहां तक? ठीक है, सही चल रहा है ना? बता देना भाई कहीं समझ में नहीं आए तो। हैं, ये डायग्राम देखो आप, हाँ ये डायग्राम देखो, ये ये सूकड़ी नदी हो गई, तीन जिलों में प्रवाह क्षेत्र है इसका, देसूरी में देसूरी है ना, और देसूरी से निकल के बाद पाली, जोधपुर ग्रामीण और है बालोतरा, ठीक है। उसके बाद एक सहायक नदी आती है इसके जस्ट नीचे, उसका नाम है मीठड़ी। उसका नाम क्या भाई? मीठड़ी। अब बनाते हैं अपन कौन सी? मीठड़ी नदी है, मीठड़ी नदी। ये लो, ये नदी है मीठड़ी, मीठड़ी नदी, ये लो बना दी। ये कौन सी नदी बना दी? मीठड़ी नदी। इस नदी का नाम क्या है? मीठड़ी नदी। ये क्रम याद कर लेना, ये मैं क्रम थोड़ा याद भी करा दूंगा आपको, थोड़ा ट्रिक्स याद करवा दूंगा ताकि याद हो जाएगा। मीठड़ी नदी ये भी इधर अरावली के पश्चिमी साइड से निकल के आती है, लूणी नदी में विलय हो जाती है। तो अगली जो इसकी सहायक नदी है उसका नाम क्या है? मीठड़ी नदी, है ना। अगली सहायक नदी कौन सी हो गई भाई? मीठड़ी नदी। सूकड़ी, फिर बाद में कौन सी है? मीठड़ी नदी, है ना, मीठड़ी नदी। मीठड़ी नदी का उद्गम स्थल ये अरावली के पश्चिम में इधर। ये देखो एक चीज और प्रश्न बनता है कि लूणी नदी की सर्वाधिक जो सहायक नदी है वो किस जिले से निकलती है? तो वो पाली से निकलती है, वो लास्ट में लिख लेंगे अपन। तो मीठड़ी नदी अरावली के, अरावली के पश्चिम, पश्चिमी भाग से, पश्चिमी भाग से, है ना, और ये जिला वही पाली है, पाली है, ठीक है ना। तो ये मीठड़ी नदी होगी। उसके बाद में लूणी नदी में विलय बालोतरा में। चलो मैं लिख ही देता हूं, पाली, जोधपुर ग्रामीण, जोधपुर ग्रामीण, और बालोतरा में प्रवाहित होकर, बालोतरा में प्रवाहित होकर, बालोतरा का एक स्थान पड़ता है मंगला, मंगला, मंगला स्थान कहां पड़ता है? बालोतरा में। मंगला नामक स्थान पर लूणी नदी में विलय, लूणी नदी में विलय। बात यहां तक क्लियर है? ये मीठड़ी नदी है भाई, इसका स्क्रीनशॉट लो आप। चलो फिर आगे वाली नदी पे चलते हैं अपना, फिर वो डायग्राम निकालें अपना। हाँ ये देखो, इस नदी को थोड़ा आगे बढ़ा लेते हैं अपना। ये लूणी नदी है आगे। उसके बाद में देखिए फिर आगे एक नदी है, इसकी सहायक नदी, ये इंपॉर्टेंट है भाई, और इस नदी का नाम है जवाई नदी। इस नदी का नाम क्या है? जवाई नदी। ये नदी जवाई नदी है, जवाई नदी, जवाई नदी, ये इंपॉर्टेंट है भाई, जवाई नदी, है ना। ये क्रम इनका याद रखना, ऐसे ही लीलड़ी है, फिर गुइया है, बांडी है, सूकड़ी है, मीठड़ी है, फिर जवाई है। तो अगली सहायक नदी कौन सी है? जवाई नदी, ठीक है। तो छह नंबर पे क्या, तो आगे सहायक नदी कौन सी हो गई आपकी? जवाई नदी। इस जवाई नदी का जो उद्गम स्थल है वो भी पाली जिले में भाई, उद्गम स्थल, और इसका उद्गम स्थल है गोरिया गांव की पहाड़ी, गोरिया गांव की पहाड़ी, गोरिया गांव की पहाड़ी। जिला कौन सा है? पाली है, ठीक है। यहां से यह नदी निकलती है, है ना। मानचित्र में भी देखना चाहोगे क्या, या फिर लास्ट में बना ले मानचित्र में, है ना। ये पाली है ना, ये पाली रहा, यहां से निकलती है ये, फिर पाली, और उसके बाद में ये जालोर हो गया, और फिर ये जालोर, और उसके बाद में बाड़मेर में चली जाती है, ठीक है ना। चलो इसको तो बाद में बनाएंगे लास्ट में।
हाँ, कहाँ लिख रहे थे अपन? यहां लिख रहे थे। तो इसका प्रवाह क्षेत्र यदि पूछ ले, प्रवाह क्षेत्र, तो इसका प्रवाह क्षेत्र एक तो पाली हो गया जहां से निकलती है ये, है ना, उसके बाद में हो गया जालोर, और फिर हो गया बाड़मेर। बाड़मेर, बाड़मेर में किस स्थान है? गुड़ा, गुड़ा है ना, बाड़मेर में। यहां जाके ये नदी किस में विलय हो जाएगी? में लूणी नदी में विलय, लूणी नदी में विलय। अब देखो इस नदी पे एक बांध बना हुआ है, है ना, उस नाम बांध का नाम याद, इस नदी के ऊपर ही बांध है जवाई बांध, उस बांध का नाम क्या है? जवाई बांध। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, जवाई बांध, जवाई बांध, है ना। है कहां पे ये? ये ये पाली के अंदर, सुमेरपुर में। चलो पाली लिख देता हूं मैं, पाली में है। जवाई बांध में क्या क्या बातें याद रखनी। एक तो ये पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध, सबसे बड़ा बांध। देखो पश्चिमी राजस्थान की सबसे बड़ी नदी है ना, वो तो कौन सी है? वो तो आपकी लूणी नदी है। और पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो वो जवाई बांध है भाई। बांध कौन सा है? जवाई बांध है। इसलिए जवाई बांध को कहते हैं मारवाड़ का अमृत सरोवर। क्या कहते हैं? मारवाड़ का अमृत सरोवर। ये याद रखना, मारवाड़ का अमृत सरोवर। कई बार पूछा है ये मारवाड़ का अमृत सरोवर किसे कहते हैं? तो इस जवाई बांध को कहते हैं। इस बांध का निर्माण है जोधपुर के महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था। निर्माण किसने करवाया था? महाराजा उमेद सिंह ने। ये पूछा था पीछे किसी राजस्थान पुलिस ने पूछा था शायद, ये महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था इसका निर्माण, ठीक है ना। तो ये भी थोड़ा सा आप याद रखना, है ना। तो मारवाड़ का अमृत सरोवर है ये, है ना। जवाई नदी के ऊपर बांध बना हुआ है जिसका नाम क्या है? जवाई बांध है, ठीक है। एक ये ध्यान रखना, कल हमने बात की थी, याद हो तो आपको, कि सेई बांध से, सेई बांध से, है ना, और नहर के माध्यम से, बीच में तो नहर बनी हुई है और बीच में एक छोटी सी जल सुरंग भी है भाई, है ना। जल सुरंग के माध्यम से, के माध्यम से, माध्यम से जवाई बांध में जलापूर्ति की जाती है, है ना। जवाई बांध में जलापूर्ति की जाती है, जलापूर्ति की जाती है, ठीक है। ये भी थोड़ा सा आपको याद रखना है। कल हमने पढ़ा था ना कि सेई परियोजना, सेई बांध वो सेई नदी के ऊपर उदयपुर के अंदर है। कहाँ है ये? उदयपुर में है ये, ठीक है ना। यहां से नहर के माध्यम से और जल सुरंग के माध्यम से, ये जो जल सुरंग बनी थी ना, इसके लिए कल कल हमने पढ़ी थी ना मानसी वाकल जल सुरंग, वो तो राजस्थान की सबसे लंबी जल सुरंग थी। ये जो जल सुरंग है ये राजस्थान की पहली जल सुरंग है ये, है ना। यह है राजस्थान की, ये ध्यान रखना, यह है राजस्थान की पहली जल सुरंग है, ये राजस्थान की पहली जल सुरंग है, ये पहली जल सुरंग है ये, ठीक है। इसकी लंबाई है शायद 6.5 किलोमीटर के आसपास है, ये 6.5 या 6.7 है, इतनी शायद 6.7 है शायद, ठीक है। तो ये ये इंपॉर्टेंट है जवाई नदी, है ना। जवाई नदी का उद्गम स्थल गोरिया गांव की पहाड़ी, प्रवाह क्षेत्र पाली, जालोर, बाड़मेर, है ना, और गुढ़ा में जाके लूणी नदी में विलय हो जाती है। जवाई बांध के बारे में याद रखना, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है, मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। इसका निर्माण महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था और सही बांध से फिर नहर और जल सुरंग के माध्यम से इसे जवाई बांध के अंदर जल आपूर्ति की जाती है। ये राजस्थान की पहली जल सुरंग है। अब इस जवाई नदी की सहायक नदियां हैं दो, है ना, वो देखो आप, एक बार मैं इधर लिख देता हूं। जवाई नदी की सहायक नदियां हैं, जवाई नदी की, जैसे अभी हमने पढ़ा था ना बांडी नदी की सहायक नदी, तो जवाई नदी की सहायक नदियां हैं दो सहायक नदियां। तो एक का तो आप नाम नाम याद रख लेना है, एक का तो आप नाम नाम याद रख लेना, मथाई नदी। कौन सी? मथाई नदी। ये मथाई नदी है ना, मथाई नदी ये इसकी सहायक नदी है ये। और मथाई नदी में इतना याद रखना है कि रणकपुर जैन मंदिर इस नदी के किनारे है। रणकपुर जैन मंदिर इस नदी के किनारे है, इसे नदी के किनारे, ठीक है। ये बात याद रखोगे आप भाई, है ना, ठीक है। तो अरे एक मिनट, एक मिनट। तो मथाई नदी किसकी सहायक नदी है? हैं? जवाई नदी की सहायक नदी है ये। याद क्या रखना है कि इस नदी के किनारे कौन सा मंदिर है? रणकपुर जैन मंदिर, ठीक है। कला संस्कृति में पढ़ते हो ना रणकपुर जैन मंदिर। एक इसकी सहायक नदी है ना, वो खारी नदी है। कौन सी? खारी नदी। एक सहायक नदी है इसकी खारी। देखो एक खारी नदी कल पढ़ी थी, कल तो नहीं परसों पढ़ी थी अपन ने, बनास नदी की सहायक नदी। ये नाम से कंफ्यूज नहीं होना भाई। एक खारी नदी हमने बनास नदी की सहायक नदी पढ़ी थी, बड़ी इंपॉर्टेंट नदी थी। बनास खाए, बनास खारी डाई राजमहल में त्रिवेणी संगम बन रहा था, नारायण सागर उसके ऊपर बांध बना हुआ था, उसके भी अपन ने खारी नदी की भी सहायक नदी देखी थी अपन ने, मानसी, याद हो तो है याद नहीं है तो पीछे वाली क्लास देखो आप, ठीक है ना। तो एक कौन सी खारी नदी है, ठीक है ना।
गर्मी भयंकर है। हाँ, खारी नदी, पहले अपन थोड़ा सा इसको लिख लेते हैं। खारी नदी का जो उद्गम स्थल है ना, उद्गम स्थल वो आपका है सिरोही से है वो भाई, है ना, शेर गांव की पहाड़ी, शेर गांव की पहाड़ी। और ये किस जिले में भाई? ये सिरोही जिले में है ये, है ना। सिरोही से निकल के आती है, सिरोही से फिर चली जाती है जालोर के अंदर। जालो, जालोर में एक स्थान पड़ता है, ए, सायला, है ना, सायला। कौन सा स्थान है? सायला। सायला कहाँ पे है? जालोर में है, है ना। सायला में और अपने जवाई नदी में विलय, किसमें होगा? जवाई नदी में, क्योंकि जवाई नदी की सहायक नदी यही है, जवाई नदी में विलय। ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना आपको, है ना। सायला ये स्थान कहाँ पे है? ये ये आपका जालोर के अंदर है ये। ठीक, प्रवाह क्षेत्र दो जिले हो गए, सिरोही और जालोर। प्रवाह क्षेत्र सिरोही और जालोर, सिरोही और जालोर। ठीक है, चलो डायग्राम में बना लेते हैं इसको। हाँ, डायग्राम कहाँ गया अपना? डायग्राम तो बहुत पीछे लग गया है भाई। चलो इधर देखो, ये इधर नदी है ये, हाँ ये नदी, ये जवाई की सहायक नदी है ये। तो इस नदी का नाम क्या है? इस नदी का नाम है खारी नदी। क्या नाम है? खारी नदी। कहां से निकली है? शेर गांव की पहाड़ी से निकली भाई ये, ठीक, शेर गांव की पहाड़ी से। लास्ट में इसकी सहायक नदी है सागी। कौन सी? सागी है, सागी। ये सागी नदी, इस नदी का नाम क्या है? सागी नदी। ये सागी नदी है। ये इसकी सहायक नदियां हैं, ये क्रम भी यही है इनका। एक मित्री नदी और है, छोटा सा नाम लिख लेना है ना, मित्री नदी, सागी नदी। चलो सागी नदी के बारे में अपन लिख, खारी नदी के बारे में तो अपन ने लिख लिया, हाँ अब सागी नदी के बारे में लिख लेते हैं। तो सागी नदी कितने नंबर की हो गई? जवाई नदी छह, ये जवाई की है तो सहायक नदी है ना जवाई की, तो ये सात नंबर हो गई सागी नदी। सागी नदी, सागी नदी का उद्गम स्थल जालोर में होता है। इसका जो उद्गम स्थल है, इसका जो उद्गम स्थल है ना, वो है जालोर में। जालोर में है जसवंतपुरा की पहाड़ियां, जसवंतपुरा की पहाड़ियां। और ये जसवंतपुरा की पहाड़ियां किस जिले में है? ये जालोर के अंदर है ये। यहां से ये नदी निकलती है और उसके बाद इसका जो प्रवाह क्षेत्र है, इसका जो प्रवाह क्षेत्र है, तो एक तो जालोर ही हो गया है, जालोर हो गया, इसके बाद में चली जाती है सांचौर में ये, और फिर बालोतरा में, बालोतरा में, सॉरी बाड़मेर में, बाड़मेर में। और बाड़मेर में एक स्थान है गांधव। कौन सा स्थान है? गांधव। गांधव कहाँ है ये? बाड़मेर में है ये। गांधव नामक स्थान पर, नामक स्थान पर लूणी नदी में विलय। कहाँ? लूणी नदी में विलय। ये इसकी सहायक नदियां हो गई। एक और नाम मैंने बताया, अभी लिख लेना, मित्री नदी। आठ नंबर पे एक नाम और लिख रहा हूं मैं, इसकी सहायक नदियों में क्या है? मित्री नदी। छोटी सी ये भी नदी है, मित्री नदी। ये नदियां हैं, ठीक है। तो ये आपका डायग्राम हो गया। ये देखो, ये इंपॉर्टेंट है, इस डायग्राम को ध्यान से देखो आप। ये क्रम है ऐसे, यानी इसकी सहायक नदियां लिखे ना, पर मैं यहां लिख रहा हूं इनकी सहायक नदियां। ये ऐसे क्रम है, ये सहायक नदियां हैं। तो एक तो आप पहले जोजड़ी नदी लिख लो, जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी, तो वो तो याद रख लो कि एकमात्र दाईं ओर से मिलने वाली है। फिर आपकी नदी है सहायक नदी, कौन सी? लीलड़ी, लीलड़ी नदी। उसके नीचे कौन सी है? उसके नीचे बांडी नदी है। बांडी की सहायक नदी कौन सी है? तो वो गुहिया है वो, लेकिन गुहिया है वो ऊपर है, ये ग्राम सेवक में आया था शायद पीछे प्रश्न ये, उसमें गुहिया नदी भी था, उसमें उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम पूछ रखा था इनका, तो गुहिया नदी का भी नाम था। और फिर आपके सूखड़ी नदी हो गई, सूखड़ी नदी बोर्ड पे दिख रहा ना, ये सूखड़ी नदी हो गया। उसके बाद में आपके मीठड़ी नदी हो गया, मीठड़ी नदी। और फिर जवाई नदी। और जवाई की सहायक नदी कौन सी है भाई? एक तो खारी और एक मथाई। एक कौन सी है? मथाई। खारी नीचे, ये ध्यान रखना, खारी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको ड्रॉ किया है हमने, खारी नदी। और एक हमने क्या पढ़ा अभी? सागी नदी। और मित्री थोड़ा सा याद रख लेना, ठीक है। ये क्रम है उत्तर से दक्षिण की ओर, याद कर लेना इनको भाई। लीलड़ी है, है ना, लीलड़ी, लीलड़ी को गुहिया में बांडी ने खा लिया, बांडी होता ना, सांप होता ना बांडी, है, तो वो सूख गई, सूखड़ी हो गई वो, है ना। लेकिन फिर बाद में उसको मीठा मीठा खिलाया तो मीठड़ी हो गई वो, है, मीठड़ी हो गई। तो फिर उसको एक जमाई मिला, है, जमाई को मीठड़ी खारी लगी, लेकिन बाद में जमाई को समझ में आया कि ये तो सागी यही रहनी है। ऐसे याद कर लेना, और तो क्या क्रम से है। लीलड़ी, गुहिया, बांडी, सूकड़ी, मीठड़ी, जवाई, खारी, सागी, ये उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम है इनका। मैं लिख रहा हूं यहां पे, उत्तर से दक्षिण क्रम।
ठीक है ना। एक बार थोड़ा सा पीछे देख लो, स्क्रीनशॉट ले लिया ना इनका सबका, डायग्राम का इनका, ये देख लो एक बार थोड़ा सा। चलो आगे पीछे, ठीक है। ये लूणी नदी हो गई। लूणी नदी का प्रवाह आज के टाइम आठ जिलों में लवणवती आदि मीठी आदि खारी नदी के नाम से जाना जाता है। एक ये ध्यान रखना कि पश्चिमी राजस्थान की सबसे प्रमुख नदी है ये, या सबसे बड़ी नदी है ये, पश्चिमी राजस्थान की सबसे बड़ी नदी या सबसे प्रमुख नदी, सबसे बड़ी नदी। हमने लिखा भी था ना उधर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में कि पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश की सबसे प्रमुख नदी कौन सी है? लूणी नदी है। अजमेर, नागौर, ब्यावर, पाली, जोधपुर ग्रामीण, बालोतरा, बाड़मेर, सांचौर, इन जिलों में प्रवाहित होती है ये। उद्गम स्थल पर इसको सागरमती के नाम से सरस्वती मिलती है, तो ये लूणी नदी हो गई, ठीक है। ये मैप में हमने देख लिया इसको। उसके बाद में ये और है कि लूणी नदी कुल लंबाई हो चार सौ पचानवे किलोमीटर है, राजस्थान में लंबाई तीन सौ तीस किलोमीटर है। आधी खारी आधी मीठी नदी है। नाग पर्वत पर भारी वर्षा होती है तो बालोतरा में बाढ़ आएगी। बांध जसवंत सागर या पीछे आग बांध और एक नाकोड़ा बांध। इस नदी के किनारे मल्लीनाथ पशु मेला भरता जो कि राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला है, है ना, तिलवाड़ा में लगता है। वो सहायक नदियों में जोजड़ी होगी। जोजड़ी इंपॉर्टेंट है भाई, क्योंकि ये आपके इधर दाईं ओर से मिलने वाली एकमात्र नदी है, ठीक है ना। पांडलू गांव की पहाड़ियों से निकलती है, प्रवाह नागौर, जोधपुर ग्रामीण, ददिया नामक स्थान पर लूणी नदी मिल जाएगी। ये बात मैंने आपको बताई थी, फैक्ट है ये। ये डायग्राम, इस डायग्राम को थोड़ा सा भाई याद रखना, है ना। जवाई नदी, जवाई नदी से पहले अपन ने दो नंबर की नदी कौन सी पढ़ी? लीलड़ी। लीलड़ी नदी जवाजा से निकलती है, निम्बेल पाली में लूणी नदी विलय होती है। बांडी ये मवास पाली से निकलती है, इसके ऊपर मवास बांध बना हुआ है, है ना। पाली जोधपुर ग्रामीण, जोधपुर ग्रामीण का लाखर, जोधपुर ग्रामीण का ये लाखर में जाके ये नदी कहाँ मिल गई? लूणी नदी मिल गई। गुया नदी बांडी नदी की सहायक नदी है, ये इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। अच्छा इधर पीछे पीछे चल रहा है ना, पीछे चलो पीछे चलो पीछे। चार नंबर सुकड़ी नदी, उद्गम स्थल देसूरी पाली, है ना। फिर समदड़ी में लूणी नदी मिलेगी। इसके ऊपर बांकली बांध है, ये इंपॉर्टेंट है, है ना। इसके ऊपर कौन सा बांध है? तो ये बांकली बांध है। ये मीठड़ी नदी हो गई, है ना। और उसके बाद में जवाई नदी, ये इंपॉर्टेंट है भाई, जवाई नदी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो इसको थोड़ा हमने ढंग से पढ़ा है। गोरिया गांव की पहाड़ी से निकलती है, गुड्डा में लूणी नदी मिल गई। जवाई बांध बहुत इंपॉर्टेंट है, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है। मारवाड़ का अमृत सरोवर निर्माण महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था। ये जल सुरंग राजस्थान की पहली जल सुरंग है। और जो कल अपने मानसी वाकल जल सुरंग पड़ी थी ना, वो जल सुरंग राजस्थान की सबसे बड़ी जल सुरंग है, ठीक है ना। और उसके बाद में जवाई नदी की दो सहायक नदी, मथाई, मथाई नदी किनारे रणकपुर जैन मंदिर है। एक खारी नदी जो शेरगांव की पहाड़ियों से निकलती है, सायला मिलती है, ठीक है ना। सागी नदी लास्ट में है, जसवंतपुरा की पहाड़ियों से निकलती है, है ना। तो ये बातें हो गई हैं, ठीक है। तो ओके, धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली क्लास के अंदर। क्लासें कैसे लग रही है भाई ये तो बताया करो आप, क्लास बढ़िया लग रही है क्या आपको? हैं, ठीक है, मिलेंगे फिर अगली क्लास के अंदर।